पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला की हत्या के कथित मास्टरमाइंड और पंजाब पुलिस की ओर से कई मामलों में वांछित गोल्डी बराड़ को भारत सरकार ने आतंकवादी घोषित कर दिया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के नोटिफिकेशन के मुताबिक सतविंदर सिंह उर्फ सतिंदर जीत सिंह उर्फ गोल्डी बराड़ को गैरकानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम यानी यूएपीए के तहत आतंकवादी घोषित किया गया। गोल्डी बराड़ खालिस्तानी संगठन बब्बर खालसा इंटरनेशनल से जुड़े हैं। गोल्डी बराड़ के बारे में भारत सरकार ने नोटिफिकेशन में क्या कहा, आइए जानते हैं। अधिसूचना के मुताबिक गोल्डी बराड़ का जन्म 11 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को पंजाब के जिला श्री मुक्तसर साहिब में हुआ था। फिलहाल वो कनाडा के ब्रैम्पटन में रह रहे हैं। केंद्र सरकार का मानना है कि गोल्डी बराड़ आतंकवाद में शामिल है और उन्हें यूएपीए की चौथी अनुसूची के तहत आतंकवादी सूचीबद्ध किया गया है। सरकार का कहना है कि सीमा पार एजेंसी की ओर से समर्थन प्राप्त गोल्डी बराड़ कई हत्याओं में शामिल हैं और कट्टरपंथी विचारधारा रखने का दावा करता है। इसके अलावा वो भारत के राजनीतिक नेताओं को धमकी भरे कॉल करने, फिरौती मांगने और विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हत्या के दावे संबंधित पोस्ट करने में भी शामिल है। गोल्डी बराड़ सीमा पार ड्रोन के जरिए हाई ग्रेड हथियारों, गोला बारूद और विस्फोटकों की तस्करी और हत्याओं को अंजाम देने के लिए सप्लाई और शार्प शूटर मुहैया कराने में भी शामिल रहे हैं। गोल्डी बराड़ और उनके साथी पंजाब में बर्बरता, आतंक का माहौल बनाकर टारगेट किलिंग और अन्य राष्ट्रीय विरोधी गतिविधियां करके शांति भंग करने की साजिश रच रहे हैं। मई 2022 में अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी इंटरपोल ने गोल्डी बराड़ के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया था। दिसंबर 2022 में गोल्डी के खिलाफ गैर जमानती वारंट और मई 2022 में लुकआउट सर्कुलर जारी किया गया था। अब जानते हैं कि आखिर कौन है ये गोल्डी बराड़। 30 वर्षीय गोल्डी बराड़ का जन्म 11 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को मुक्तसर साहिब में हुआ था। वो अंग्रेजी, हिंदी और पंजाबी पढ़ सकता है। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक गोल्डी बराड़ अगस्त 2017 में स्टडी वीजा पर कनाडा गया था। पंजाब पुलिस के रिकॉर्ड के मुताबिक गोल्डी बराड़ पिछले 10 सालों से अपराध की दुनिया में सक्रिय है। लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़े गोल्डी बराड़ 29 मई 2022 को कथित तौर पर सिद्धू मूसेवाला की हत्या के बाद सुर्खियों में आया। गोल्डी बराड़ ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दावा किया कि उसने ही मूसेवाला की हत्या की है। पंजाब पुलिस के रिकॉर्ड के मुताबिक गोल्डी बराड़ 2017 में कनाडा गया और वहीं बैठकर अपने साथियों की मदद से पंजाब में वारदातों को अंजाम दे रहा है। पंजाब और चंडीगढ़ पुलिस की नज़र में गोल्डी बराड़ अक्टूबर 2020 में आया। गोल्डी बराड़ के रिश्तेदार गुरलाल बराड़ की चंडीगढ़ में कथित तौर पर बब्बीहा गैंग ने हत्या कर दी थी। गुरलाल पंजाब विश्वविद्यालय के छात्र संगठन सोपू के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष थे। सोपू पंजाब यूनिवर्सिटी का एक छात्र संगठन है जिसके साथ सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड का एक अन्य अभियुक्त लॉरेंस बिश्नोई भी जुड़ा हुआ था। पुलिस के मुताबिक गोल्डी बराड़ ने अपने रिश्तेदार गुरलाल बराड़ की हत्या का बदला लेने का फैसला किया।
पुलिस के मुताबिक गुरलाल बराड़ की हत्या के मामले में गोल्डी बराड़ को गुरलाल सिंह बलवान पर शक था। गोल्डी ने कथित तौर पर लॉरेंस बिश्नोई के साथ मिलकर फरीदकोट युवा कांग्रेस अध्यक्ष गुरलाल सिंह बलवान की हत्या की साजिश रची। 18 फरवरी 2021 को गुरलाल सिंह बलवान की दो लोगों ने दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी। पुलिस का दावा है कि इस मामले में गिरफ्तार अभियुक्तों ने अपने बयान के दौरान बताया कि गोल्डी इस मामले का मास्टरमाइंड है, जिसने गुरलाल सिंह बलवान की हत्या के लिए वाहन, हथियार, शूटर और रहने की व्यवस्था की थी। पुलिस रिकॉर्ड्स के मुताबिक पंजाब में गोल्डी बराड़ का ये मामला पहला नहीं था जिसमें उसका नाम आया हो। पुलिस सूत्रों का कहना है कि गुरलाल पहलवान की हत्या के बाद गोल्डी बराड़ ने कथित तौर पर फिरौती के लिए फरीदकोट और मुक्तसर साहिब इलाकों में कई लोगों को फोन करना शुरू कर दिया था। गोल्डी बराड़ के खिलाफ पुलिस रिकॉर्ड में सबसे पुराना मामला 2012 का दर्ज है। पंजाब में मोगा के रहने वाले एक स्थानीय निवासी ने आरोप लगाया कि वो अपनी कार से जिम जा रहा था। इसी दौरान रेलवे क्रॉसिंग के पास कुछ लोग हथियार लेकर सड़क किनारे खड़े थे। एफआईआर के मुताबिक उन्होंने मोगा के शख्स पर गोलियों से हमला किया और फरार होने में सफल रहे। हालांकि 2015 में गोल्डी बराड़ को इस मामले से अदालत ने बरी कर दिया था क्योंकि अपराध साबित नहीं हुआ था। वहीं सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड का मास्टरमाइंड पुलिस की ओर से कोर्ट में दायर चार्जशीट में कहा गया है कि गोल्डी बराड़ सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड का मास्टरमाइंड है। चार्जशीट में आगे कहा गया है कि गोल्डी ने शूटरों को पकड़ा और अलग-अलग लोगों को अलग-अलग काम दिए। उन्होंने विभिन्न गिरोहों के निशानेबाजों, वाहनों, धन, हथियारों और उनके रहने की व्यवस्था की। गोल्डी ने ही कथित तौर पर शूटरों को 28 मई को मूसेवाला की सुरक्षा वापस लेने की सूचना दी थी। उनतीस मई को हत्या के दिन गोल्डी ने उन्हें योजना में तेजी लाने के लिए कहा। गोल्डी ने कथित तौर पर विक्की मिदुखेरा की हत्या का बदला लेने के लिए ऐसा किया था। चार्जशीट के मुताबिक गोल्डी ही वो शख्स है जिसने कथित तौर पर शूटरों के रहने की व्यवस्था की थी। उसने और लॉरेंस बिश्नोई ने सोशल मीडिया पर मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी ली। तो इस बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.